अगर घर में मशरूम है तो उसे निकाल लो, उसमें डाल दो पानी और पानी डालने के बाद इसे ना अब अच्छी तरह से साफ़ कर लो और साफ़ करने के बाद इसे निकाल दो। फिर इसे बीच में से इस तरह से काट लो और इसे काटने के बाद ले लेंगे थोड़े से लहसुन और लहसुन को भी एकदम बारीक काट लेना है, जितना बारीक काट सकते हो उतना बारीक। फिर मैंने एक प्याज ले लिया है और प्याज को भी ना एकदम बारीक काट लिया है। फिर एक पैन ले लिया है जिसमें डाल दिया है दो बड़े चम्मच तेल, साथ में थोड़ा सा बटर और बटर को गर्म करने के बाद इसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ लहसुन। इसे ना हल्का सा पका लेना है। इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है प्याज और प्याज को भी हल्का सा पका लेना है। फिर मशरूम को डालकर मशरूम को तब तक पकाएँगे जब तक मशरूम पानी ना छोड़ दे। फिर जैसे ही मशरूम पानी छोड़ दे उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है फ्रेश क्रीम और फ्रेश क्रीम मैंने इसमें डाला है लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच। फिर इसे मिक्स करने के तुरंत बाद मैं इसमें डाल रहा हूँ चिली फ्लेक्स, काली मिर्च पाउडर, ऑरिगेनो और नमक और साथ में मैंने थोड़ा सा प्रोसेस चीज़ भी डाल दिया है। बस इतनी चीज़ों को मिक्स करके निकाल लेना है।